वक्त बदले इससे पहले तुम वक्त को बदल दो। Hello friends, welcome to our YouTube channel concept then result. वक्त बदले इससे पहले तुम वक्त को बदल दो, यानी वक्त मजबूर करे पढ़ने के लिए, इससे पहले आप पढ़ के तैयार रहे। तो चलिए, हम लोग पढ़ रहे थे integration समाकलन को। हमने बताया था substitution method. सबसे फर्स्ट हम चल रहे थे सबस्टिट्यूशन। तो थोड़ा सा क्वेश्चन को थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं, पीछे वाले कुछ टाइप्स को हम देख लेते हैं, ठीक है। तो एक क्वेश्चन आप थोड़ा सा सोल्व कीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ई के power five log x minus e के पावर फोर लॉग एक्स, देखिएगा ध्यान से, बटा ई के power three log x minus e के पावर टू लॉग एक्स। इस क्वेश्चन को थोड़ा सा सोल्व करना है मेरे दोस्त, देखिएगा ध्यान से। पीछे वाले क्वेश्चन है, कुछ नहीं है, जो हम पीछे टाइप पढ़ाए हैं वही क्वेश्चन है, थोड़ा सा रिवाइज करने की जरूरत है। यदि रिवाइज ना हो तो सब भूल जाइएगा, ये तो मानव का then है, यानी प्रकृति का ही then है समझिए तो, कि आदमी को यानी नहीं भूलेगा यदि तो कैसे होगा, इतना माइंड में कैसे एडजस्ट रहेगा। ई के पावर फाइव लॉग एक्स हमने बताया था, ई के पावर लॉग एक्स रहेगा तो लिख के पावर लॉग एलिमिनेट हो जाता है, केवल लॉग बच जाता है। तो फाइव को हम ऊपर कर सकते हैं, n log x है तो का n को ऊपर कर सकते हैं, जरूर कर सकते हैं। तो क्या हो जाएगा, x के पावर फाइव, यहाँ पे x के पावर फोर, यहाँ पे यहाँ पे x के पावर थ्री, यहाँ पे x के पावर टू हो जाएगा। तो का अब आसानी से बन सकता है, ये सब एलिमिनेट हो जाएगा तो बचेगा क्या, x के पावर फाइव माइनस x के पावर फोर बटा x के power three minus x square d x. अब क्या करेंगे देखिएगा, कॉमन ले सकते हैं जी। देखिएगा यदि इधर बड़ा रहे, इधर बड़ा है, इधर छोटा है, तो छोटका वाला सब कॉमन ले लेते हैं। तो x के पावर फोर पूरा कॉमन ले लिए तो x बचेगा, काहे कि गुना में पावर जुड़ता है। यदि x के पावर वन इंटू एक्स के पावर टू रहेगा तो x के पावर थ्री हो जाता है, तो x माइनस वन हो जाएगा। यहाँ पे x square common ले लेते हैं तो यहाँ x minus one d x हो जाएगा। x minus one x minus one तो यहाँ से कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बचेगा, x के पावर फोर बटा एक्स स्क्वायर, x का पावर फोर बटा एक्स स्क्वायर डी एक्स। तो एक्स स्क्वायर से देखिए ये दो है, ये चार है, तो दो को तो कट जाएगा दो से, तो क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर डी एक्स, और एक्स स्क्वायर का एक्स क्यूब बटा थ्री प्लस सी। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा इंपॉर्टेंट था इसलिए आपको करा दिया। ऐसे भी जो टाइप्स हम क्वेश्चन चलेंगे, क्वेश्चन सीरीज जब चलेगा, क्वेश्चन पे जो वीडियो आएंगे उसमें बहुत सारे क्वेश्चन आपको करा जाएंगे, लगभग चार सौ क्वेश्चन, यानी पूरा बुक का निचोड़ आपको दिया जाएगा, ठीक है। बस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। यदि आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, तब शेयर कीजिएगा, ठीक है।
अब देख लेते हैं यहां से हम लोग जो पढ़ रहे थे टाइप, थोड़ा सा उस पे चलते हैं। हमने आपको उसमें क्या चीज बताया था, सबसे फर्स्ट हमने उसमें एक चीज आपको बताया था, याद कीजिएगा थोड़ा सा, टाइप उतना याद नहीं रह पाता यार, ऐसे ही बताएंगे, बस टाइप लिखते चल जाएंगे, ठीक है। तो देख लेते हैं यहाँ पे हमने बताया था उसमें कि यदि रहेगा कोई फंक्शन है और उसका यदि डेरिवेटिव यदि डेरिवेटिव नीचे यदि कोई फंक्शन है, यदि उसका डेरिवेटिव ऊपर वाला आ जाए तो क्या करेंगे, लॉग लगा करके और नीचे वाले फंक्शन को आंसर में लिख देंगे। समझिएगा क्या करेंगे, f x f dash x, इस चीज को तो हमने पढ़ लिया था, इस पे क्वेश्चन भी हमने आपको कराए थे। तो इस पे थोड़ा सा आप देखिएगा, आज केवल क्वेश्चन सीरीज चलेगा, टाइप नहीं चलेगा, केवल क्वेश्चन आज चलेंगे, ठीक है। यानी टाइप हो सकता है कि एक आध दो टाइप बन जाए। क्वेश्चन देखिएगा किस प्रकार से, और इसमें ये टाइप हो गया भाई, इसको लिखते चलिएगा। और ये नेक्स्ट टाइप देखिएगा यहां से, यदि कोई फंक्शन रहेगा एफ एक्स और इनटू में रहेगा एफ डैश एक्स, यदि कोई फंक्शन का डेरिवेटिव यदि इनटू में आ जाए और मिल जाए f dash x d x, समझिएगा, तब एफ एक्स को यहां से हम मान लेते हैं, एफ एक्स को लेट कर लेते हैं, मान लेते हैं कि एफ एक्स बराबर टी, एफ एक्स बराबर के, एफ एक्स बराबर एल, या कुछ भी आप मान सकते हो, ठीक है। तो अब देख लेते हैं यहां से हम नेक्स्ट थोड़ा सा यहां पे देखते हैं कि कैसे ये चीज रहेगा। यदि रहेगा देखिएगा यहां पे कि tan x sec square x d x, समझिएगा, tan x sec square x d x, क्या करेंगे, यहां से दिखाई दे रहा है कि टेन एक्स को यदि मानेंगे तो सेक स्क्वायर आ जाएगा, तो यहां पे लेट कर लेंगे किसको, टेन एक्स को, लेट टेन एक्स बराबर टी। अब यहां से टेन एक्स को differentiation both side, differentiation with respect to किस क्या चीज, एक्स या टी, कुछ भी आप ले सकते हैं, आंसर में कोई फर्क नहीं होगा। टेन एक्स का करेंगे तो sec square x d x और dt का dt by D x जो आया था ऊपर चल गया, ठीक है। इस चीज को हम dt put करेंगे यहाँ पे और ये t हो जाएगा, ये चीज t हो जाएगा और इसके बदले में dt आ जाएगा, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे t square by two plus c। T के जगह पे क्या किए थे, टेन माने थे, तो टेन एक्स का whole square by two plus c। तो इस प्रकार से आप बना सकते हैं, ठीक है। तो ये टाइप हो गया। अब देखते हैं कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं।
देखिए जितने क्वेश्चन देखिएगा, देखिए अभी तो टाइप ही चलेगा, क्वेश्चन सीरीज तो चलते रहेंगे। क्वेश्चन सीरीज का हम बोले स्पेशल वीडियो बनाया जाएगा, यानी उसमें इतने अच्छे अच्छे क्वेश्चन उसमें भरे होंगे कि आप भी कहिएगा कि हाँ सच में कुछ अलग है, ठीक है। तो देख लेते हैं यहाँ से, ये केवल बेसिक बताया जा रहा है, समझिए। तो integration तो स्टार्ट हुआ है, सब मेथड को केवल बता दिया जाएगा बाय पार्ट तक, उसके बाद क्वेश्चन सीरीज वहां से स्टार्ट किया जाएगा शुरू से, जो बेसिक बताए थे वहां से substitution method जो बता रहे हैं, यहां से लेकर के बाय पार्ट तक पूरे क्वेश्चन को सोल्व किया जाएगा। अब देख लेते हैं यहाँ पे, यदि आपका क्वेश्चन रहेगा e के power ten x into sec square x d x, तब कैसे बनेगा भाई? कोई भी दिया रहे फंक्शन, ठीक है, ये तो लग रहा है कि फंक्शन ऑफ फंक्शन है, ठीक है, तो u into we के तो फार्मूला कहीं पे हमको है नहीं integration में। अब कुछ लोग बोल रहा होगा, जो पढ़ लिया होगा वो सब बोल रहा हो कि है, तो है तो भाई है किस चीज का, वो तो बाई पार्ट में चल जाते हैं। जब फंक्शन ऑफ फंक्शन रहता, अलग अलग फंक्शन रहता है, तब हम वो चीज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे कोई चीज तो u और v का फॉर्मूला तो यहाँ पे लगेगा नहीं, तो करना क्या चीज है, देखेंगे कि कोई भी फंक्शन को मानने पर यदि पूरा डेरिवेटिव कहाँ आ रहा है, बस वही चीज देखना, यही CONCEPT है और कुछ है नहीं। यदि कोई फंक्शन है, हमने उसमें क्या बताया था कि यदि कोई फंक्शन था और इसमें यदि f dash x आ जाए तब तो हम इसको कर लिए थे कि एफ एक्स मानेंगे और ये पूरा आ जा रहा है तो हमको काम हो जा रहा है। और यदि इस टाइप के क्वेश्चन रहेंगे, जैसे कि यदि f है और जी एक्स है, यानी f कोई फंक्शन है और इसमें कोई फंक्शन यहाँ पे जुड़ा हुआ है एंगल में मान के चलते हैं, और यहाँ पे है <coughs> g dash x d x, तब क्या हो जाएगा भाई, तब तो हम जी एक्स को ही मानेंगे ताकि उसका जी डैश एक्स पूरा आ जाए और एफ वैसा फंक्शन रहना चाहिए जिसका integration आसानी से हम कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा e के पावर टेन एक्स है तो टेन एक्स को हम t मान सकते हैं, तो टेन एक्स को t मान लेते हैं भाई, तो लेट टेन एक्स बराबर t, यहाँ पे टेन एक्स को t मानेंगे तो बोथ साइड क्या चीज करेंगे, differentiation with respect to x करेंगे। अब देखिएगा टेन एक्स को क्या हो जाएगा, d tan x by d x बराबर d t by d x. D x क्यों लिए, क्योंकि हम विथ रिस्पेक्ट टू एक्स किए हैं, यदि t करते तो t भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, उसमें थोड़ा सा दिमाग यहाँ पे लगाना पड़ेगा जो कि अगला वीडियो में बता दिया गया। तो क्या हो जाएगा यहां से टेन एक्स का sec square x d x बराबर dt upon dx। dx देखिएगा ये तो सेक स्क्वायर x केवल होगा, dx यहाँ पे चल जाएगा, गुना में भागा में था तो तो आ गया sec square x dx। तो इसके जगह पे हम क्या पुट कर सकते हैं, dt put कर सकते हैं। क्या पुट कर सकते हैं, dt put कर सकते हैं। तो e के पावर टेन एक्स को क्या माने थे, t, और ये हो गया dt का। e के पावर x का फॉर्मूला हम नहीं बताए थे, जब e के पावर x है और यहाँ पे x मिलित रहे तब फॉर्मूला लगेगा, समझिएगा। तो क्या बताए थे, e के पावर x हो जाएगा और यदि यहाँ पे c है तो e के पावर सी एक्स बटा c plus c हो जाएगा। C तो यहाँ पे कांस्टेंट है, यदि k यहाँ रहे तो, यानी इसका हम भी आपको बता दिए थे बेसिक चीज कि क्या करना है, e के पावर जो होगा e वाला के e वाला डायरेक्ट, यदि e के पावर t है तो e के पावर t हो जाएगा और प्लस में c तो e के पावर क्या हो जाएगा, टेन एक्स प्लस c हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन जो था बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये सब टाइप देखते जाइए, कुछ उतना भारी लगेगा नहीं, बस सब हल्का चीज है, ठीक है। अब देखिएगा इसी में थोड़ा सा और क्वेश्चन हम देख लेते हैं। यदि रहेगा three x square sine x cube d x, इस टाइप के क्वेश्चन देखिएगा, three x square x cube d x. अब इसको कैसे बनाएंगे, तो हमने बताया था, अभी बताया है कि यदि कोई फंक्शन रहेगा उसमें यदि कोई फंक्शन और मौजूद रहे, जैसे कि f कोई फंक्शन है और gx यहां मौजूद है, तो g dash x आना चाहिए तब हमको सूटेबल होगा। यानी जब फंक्शन के अंदर वाला एंगल वाला को मान रहे हैं उसको भी मान सकते हैं, और यदि आ जाए तो सूटेबल है, ठीक है। यानी उस रूप में कर देना है ताकि integration आसानी से सोल्व हो सके। तो एक्स क्यू को हम यहाँ पे मान लेंगे, तो लेट एक्स क्यू बराबर t differentiation with respect to x कर देंगे, क्या हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर। क्यों इतना जल्दी हमने कर रहा है, क्योंकि हम आपको पूरा बेसिक बताए हैं, ठीक है, कि एक्स क्यू का क्या हो जाएगा three x square, x cube का क्या हो जाएगा डिफरेंशिएशन, तीन को पटक देना है और एक कम कर देना है, एक्स के पावर फोर, फोर एक्स cube. तो इस टाइप के हमने आपको बता दिया था। तो यहाँ पे डायरेक्ट अब करेंगे डी एक्स और यहाँ आ जाएगा dt। तो यहाँ पे देखिएगा three x square d x मिल रहा है तो dt put कर सकते हैं, और साइन टी का हमने फॉर्मूला बता दिया है, क्या चीज, कॉस का डिफरेंशिएशन माइनस साइन एक्स, तो साइन का इंटीग्रेशन माइनस कॉस एक्स। तो यहाँ पे अब आप डायरेक्ट लिख सकते हैं क्या चीज, माइनस कॉस एक्स के जगह पे एक्स क्यूब प्लस सी, आप यहां से डायरेक्ट लिख सकते हैं। अब चल देते हैं थोड़ा सा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पे अब बने रहिए अंत तक, एकदम वीडियो के अंत तक बने रहिएगा।
तो अब देख लेते हैं यहां से नेक्स्ट टाइप का क्वेश्चन। थोड़ा सा टाइप यहाँ पे भाई थोड़ा सा चेंज हो रहा है, ज्यादा नहीं, आधार वही है, बेस वही है, बस टाइप चेंज हो रहा है क्वेश्चन का। देखिएगा किस प्रकार से क्वेश्चन रहेंगे। तो यदि रहेगा e के पावर log x बटा x, अभी वही टाइप चलते हैं, ठीक है, इस क्वेश्चन को और देखेंगे क्वेश्चन, यदि रहेगा e का पावर टेन एक्स बटा, देखिएगा e के power sine x cos x dx, यदि क्वेश्चन रहेगा e के log x बटा log x का होल स्क्वायर बटा x dx, यदि क्वेश्चन रहेगा log x one बटा x log x dx, समझिएगा इस टाइप के चारों क्वेश्चन को कर लेते हैं, बहुत ही जल्दी करेंगे, ज्यादा देरी नहीं लगेगा कुछ। क्या करना है, हमने बताया था कि कोई भी फंक्शन हो, ठीक है, कोई भी फंक्शन हो उसको मानेंगे और पूरा डेरिवेटिव कहीं आना चाहिए कोई फंक्शन में। देखिएगा तो यहाँ पे क्या चीज हम माने कि पूरा डेरिवेटिव यहाँ पे निकल जाए और फंक्शन पूरा पूरा सोल्व हो जाए। तो करेंगे क्या चीज है कि log x है, यदि log x को हम मान लेते हैं तो log x का डिफरेंशिएशन हम बता चुके हैं वो वन बाई एक्स होता है। तो वन बाई एक्स कुछ नहीं तो भाई ऊपर में वन है, वन बाई एक्स ये चीज आ जाएगा और dx भी आ जाएगा, तो e के पावर t suitable हो जाएगा और उसका हमको integration आसानी से मिल जाएगा। तो करना क्या है ये देखिए, यहाँ पे क्या करेंगे कि मान लेंगे log x। क्यों मान रहे हैं, x को मानेंगे तो कुछ फायदा होगा? कुछ फायदा नहीं होगा। x को मानेंगे तो क्या आ जाएगा, x को मानेंगे तो वन आ जाएगा, वन आ जाएगा तो क्या हो जाएगा, कुछ हो पाएगा x dx, आखिर तो बात वही हो जाएगा फिर, यानी कोई सुविधा नहीं होगा। यानी सुविधा रूप में लाने के लिए यानी हमको मदद कर देता है इतना अच्छा कि क्या कहें। अब चल देते हैं यहां से log x को मान लेंगे तो let log x, ये क्वेश्चन को सॉल्व करना है, देखिएगा log x बराबर t। कमजोर बच्चे जो भी हैं, जिनको भी यदि integration में ज्यादा प्रॉब्लम है, वो मेरे YouTube channel से जुड़े, एकदम जीरो से लेके उनको हीरो ना बन गए तो जेनस से, ठीक है, एकदम log x बराबर t first step में मान लेना है, सेकेंड स्टेप में डिफरेंशिएट कर देना है, सेकेंड स्टेप में डिफरेंशिएट कर देना है विथ रिस्पेक्ट टू x कर देना है, समझिएगा तब क्या हो जाएगा। अभी देखिएगा भाई, अभी log x का बता रहे हैं, फिर जो आएगा इक्वेशन टाइप पे आएगा उसको भी मानने के लिए कैसे बनेगा वो चीज भी आपको बताया जाएगा। Differentiation with respect to x both side जरूर लिखना है, ठीक है। तो d log x upon dx बराबर dt by dx। Log x का हमने क्या बताया था, वन बाई एक्स और dx यहाँ पे आ जाएगा और dt यहाँ पे बच जाएगा। तो dx देखिएगा one by x dx यहाँ पे सुटेबल बैठ रहा है, एकदम सुटेबल आ रहा है, तो फॉर्मूला अच्छा से सुटेबल बैठ जाएगा। तो क्या करेंगे, वहां पे पुट कर देंगे इक्वेशन, इसको वन मान लेंगे। थोड़ा सा गिजबिज लग रहा है लेकिन समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो log x देखिएगा one by x dx पूरा का dt आया भाई लोग, तो one by x dx पूरा को हमने dt लिख दिया और log x का यहाँ t कर दिया। अब बन जाएगा अपने से e के पावर t का e के पावर t, t के जगह पे क्या चीज कर देना log x, यानी e के power log x plus c, ठीक है। अब चल देते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, कितना मजा आएगा। अब देखिएगा sin x है cos x आ रहा है, तो क्या हो जाएगा e के पावर sin x को यदि मानेंगे तो क्या हो जाएगा cos x आ जाएगा। भाई sin x बराबर t मानेंगे तो d sin x का क्या चीज आ जाएगा cos x dx इसका आ जाएगा और dt हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा e के पावर sin x। यानी एक चीज कंक्लूजन यहां से क्या निकल रहा है कि यदि ये यहां से एक चीज कंक्लूजन क्या निकल रहा है कि यदि e के पावर कोई फंक्शन रहे और उसका यदि डेरिवेटिव रहे मौजूद गुना में तो e के पावर fx ही आंसर हो जाता है, ठीक है। ये कंक्लूजन निकला यहां से, तो आप ये चीज कर सकते हैं। इसको देख लीजिएगा थोड़ा सा, तो log x को मानेंगे x आएगा तो t square यहाँ पे हो जाएगा और t square हो जाएगा तो क्या हो जाएगा t के पावर थ्री बटा थ्री प्लस सी। इंपॉर्टेंट है इसलिए आसानी से अब देखिएगा आप बहुत स्पीड पकड़ेंगे अब, ठीक है। काहे स्पीड पकड़ेंगे, काहे कि उतना चीज हमने बता दिया है, इतना गते गते बताए हैं कि एक छोटा सा बच्चा भी बना सकता है integration. तो log x को क्या हो जाएगा, log x को यहाँ पे मानेंगे वन बाई एक्स आ जाएगा। का है भाई, का है कि log x बराबर t d log x बटा dx, differentiation with respect to x, ये चीज लिखिएगा बराबर dt बटा dx, इसका हो जाएगा वन बाई एक्स और dx यहां से गुना में चल जाएगा, बचेगा dt, तो इसका पूरा का dt हम पुट करेंगे, log x को t तो t square आ जाएगा, t square का t cube बटा थ्री, t किसको माने थे log x को, तो log x का होल क्यूब बटा थ्री प्लस सी जरूर लिखना है। तो इतना चीज आपको अच्छा से क्लियर हो गए होंगे। अब देखिएगा कुछ और हम क्वेश्चंस इसमें आपको कराने वाले हैं, तो लगातार बने रहिए, वीडियो के अंत तक बने रहिए। देखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों में पूछे जाए वाला क्वेश्चन एकदम है, दोनों में पूछ सकता है। कैसा है भाई, तो sine x minus cos x बटा sine x plus cos x dx, ज्यादातर ऑब्जेक्टिव में ही क्वेश्चन पूछ देता है। देखिएगा एक बात, कुछ तो लग नहीं रहा होगा, कुछ लोग सोच रहा होगा कि ट्रांसफॉर्मेशन रूपांतरण करें तो कुछ फायदा होगा इसे करे से, समझिए तो कुछ फायदा होगा। एक चीज और बता दे रहे हैं भाई, integration एक ऐसा चीज है इंडिफिनिट अभी कि आप यदि जितने मेथड से यानी जितने रूप में उसको चेंज करके सोल्व कीजिए आंसर कुछ डिफरेंट आता है आता है, लेकिन यदि उसको और सोल्व किया जाए तो आंसर सुटेबल मिल सकता है। यानी उतना घबराए नहीं यदि आंसर दूसरा आ रहा है, आपने प्रोसेस सही रखा है, बस प्रोसेस सही रहना चाहिए, प्रोसेस सही है आंसर सब सही है। अब देख लेते हैं यहां से एक चीज लग रहा होगा कि यदि नीचे वाला, यही माइंड में फीलिंग करना है अपने से कि कौची माने कि का आ जाए डेरिवेटिव वहां मौजूद है, का माने किस चीज में तोड़े। जब पूरा चीज आप पढ़ लीजिएगा ना, ट्रांसफॉर्मेशन पढ़िएगा, जब ट्रिगोनोमेट्रिक ट्रांसफॉर्मेशन मेन चीज है, उसमें उसमें आपको फार्मूला बैठाने के लिए रहेगा, फार्मूला पे बैठा करके आप अच्छा से तोड़ सकते हैं, तो वो चीज सब चीज आपको बताया जाएगा। तो पहले इसको देख लेते हैं, sine x plus cos x बराबर टी मान लेंगे, समझिएगा differentiation with respect to x, d sine x plus cos x बटा डी एक्स बराबर क्या हो जाएगा d t upon d x. अब क्या हो जाएगा, साइन एक्स अलग अलग कर सकते हैं, तो साइन एक्स का क्या हो जाएगा cos x plus cos x का माइनस साइन एक्स, तो माइनस साइन के लिख देते हैं, और क्या हो जाएगा डी एक्स एने वाला आ जाएगा ये वाला, और बचेगा क्या चीज डी टी। समझिएगा इस चीज को। अब का इस चीज ऊपर लिखल है, यदि नहीं लिखल है तो इसको एक चीज कर सकते हैं, कौन चीज कर सकते हैं देखिएगा, तो sine x minus cos x है तो इसको हम माइनस कॉमन ले सकते हैं, माइनस यदि कॉमन लेंगे तो cos x minus sine x हो जाएगा, माइनस बाहर आ जाएगा, sine x minus into minus minus हो जाएगा, माइनस इंटू प्लस, ये चीज कर सकते हैं, माइनस बाहर आ जाएगा, तो ये चीज आ जाएगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा वहां पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा माइनस डी टी बटा टी, तो क्या हो जाएगा minus log t plus c, और टी के जगह पे बस पुट कर देना है किसको, ये वैल्यू को, आपका आंसर दे देगा। तो हम आशा करते हैं कि आप लोग को समझ में आया होगा ये चीज, ठीक है। तो अब चलते हैं हम आगे, थोड़ा सा आगे देखते हैं क्वेश्चन इसमें और किस प्रकार से पूछता है भाई। क्वेश्चन देखेंगे अभी, टाइप जो होगा अगले वीडियो में दो तीन टाइप हम पढ़ेंगे, ठीक है। इस वीडियो में केवल आपको क्वेश्चन बताया जाए। देखिए हाँ, एक और टाइप यहाँ पे कैसे पूछेगा, यदि रहेगा integration, समझिएगा, यदि रहेगा integration two x into x square plus one d x, इस टाइप के क्वेश्चन आपको बहुत मिलते होंगे, ठीक है। तो डराइएगा मत, कुछ नहीं करना है भाई, ये चीज हम आगे ही बताएंगे, इसको थोड़ा सा सोल्व कर देते हैं जब नहीं दिए हैं तो। तो क्या करना है, देखना है कि किस चीज को मानेंगे कि डेरिवेटिव आ जाए। सबसे पहले यदि गुना करके नहीं होता है ना, दोनों में गुना करके पहले देखेंगे, यदि गुना करे से ना हो रहा है तब माने वाला चीज देखेंगे। पहले तो ट्रांसफॉर्मेशन उपयोग करेंगे, यदि ट्रांसफॉर्मेशन करे से हो जा रहा तब ठीक है, यदि नहीं हो रहा है वहां से तो क्या करेंगे, माने वाला सोचेंगे केकरा माने के डेरिवेटिव है। बस यही चीज CONCEPT माइंड में हमेशा रखना है। गुना कर रहे हैं तो गुना करे से हमारा लग रहा है कि कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, लेकिन एक चीज लग रहा है कि यदि एक्स स्क्वायर प्लस वन को मान लिया जाए तो टू एक्स आ जाएगा, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन। तो यहां पे लिखेंगे let x square plus one बराबर t, then differentiation with respect to x d x square plus one बटा डी एक्स बराबर डी टी बटा डी एक्स। ये चीज हम कर सकते हैं। अब देखिएगा क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस वन का टू एक्स डी एक्स बराबर डी टी हो जाएगा, डी एक्स वाई इधर लेकर चलाए हैं समझिएगा, टू एक्स डी एक्स ये चीज तो मिल गया, दोनों बचेगा यही ना, तो इस तो रूट टी हो ही गया। तो रूट टी का हमने क्या बताया था समझिएगा, रूट टी हो गया और डी टी हो गया, ठीक है। तो रूट टी का x के पावर वन बाई टू यानी क्या हो जाएगा समझिएगा, x के पावर वन बाई टू यानी t था तो t के power one by two, t के पावर वन बाई टू तो दो बाई एक तीन, यानी t के पावर थ्री बाई टू बटा three by two plus c. T मतलब क्या चीज, t किसको माने थे, एक्स स्क्वायर प्लस वन को, यानी एक्स स्क्वायर प्लस वन का power three by two into two by three plus c हो जाएगा। तो इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। इसमें आप देखते रहिएगा, क्वेश्चन ऐसे भी सोल्व कराया जाएगा, तो क्यों इतना हम एग्जाम्पल दें, टाइप पढ़ लेते हैं उसके बाद क्वेश्चन सीरीज स्टार्ट होबे करेगा। अब देख लेते हैं और थोड़ा सा देखते हैं, यदि रहेगा e के पावर टेन इनवर्स एक्स बटा one plus x square d x, ये सब चीज तो बना लीजिएगा, बस वही चीज पे है। ई के पावर टी में बताए थे आपको कि क्या करना है, यदि ई के पावर टी है, ई के पावर एफ एक्स यदि कोई फंक्शन है उसका यदि डेरिवेटिव आ जा रहा है कोई चीज, तो क्या हो जाएगा, ई के पावर एफ एक्स ही आंसर हो जाएगा। तो क्या करना है, टेन इनवर्स एक्स आ ही रहा है तो ई के पावर क्या हो जाएगा, tan inverse x plus c answer हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ बदल भी सकता है, टेन हम दिए आपको कॉट दे सकता है, कॉट इनवर्स एक्स, तो माइनस बा तो ना लगल है, ठीक है, कॉट में माइनस रहता है तो माइनस लग जाएगा आगे, ठीक है, इस चीज को ध्यान दीजिएगा। यदि यहाँ पे आपको दे सकता है लॉग एक्स बतावे किए हैं, तो इस प्रकार से क्वेश्चन घुमा घुमा के पूछ सकता है। तो एक क्वेश्चन आप बनाइएगा, एक क्वेश्चन बनाइएगा, थोड़ा सा देखिएगा, इंटीग्रेशन लॉग एक्स का पावर बीस बटा एक्स डी एक्स। इस क्वेश्चन को थोड़ा सा बनाइएगा। क्या करना है, बहुत इजी है, आप लोग बना दिए होंगे अब तक। क्या करना है, log x को मानेंगे वन बाई एक्स आएगा तो ये t हो जाएगा, तो t के पावर बीस है तो t के पावर इक्कीस बटा इक्कीस प्लस सी, इक्कीस है तो क्या हो जाएगा, समझिएगा किसको माने थे तो log को माने थे, तो log x के पावर इक्कीस बटा इक्कीस प्लस सी आंसर। कितना इजी है। तो ये ऑब्जेक्टिव में पूछेगा तब ऐसे डायरेक्ट बना देना है, यदि सब्जेक्टिव में तो मान लेना है log x बराबर t, differentiation with respect to t, ये सब चीज लिखते जाना है तब नंबर मिलेगा। एस बी टी है भाई, कुछ कर सकता है, लिखिएगा तभी नंबर नहीं मिलेगा। क्या कि result देखबे किए इस बार। तो चलिए अब यहीं पे अंत करते हैं वीडियो का, नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। तो वीडियो को सपोर्ट कीजिए, पूरा सिलेबस खत्म हो, कोई टेंशन नहीं, ठीक है, thank you.